Hello everyone, Azad high school की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी कक्षा छठी की हिंदी पुस्तक का पाठ ग्यारह। इस पाठ का नाम है पुस्तक कीट। पुस्तक कीट का अर्थ है किताबी कीड़ा। तो इस पाठ में बताया गया है कि एक लड़की होती है जो हर वक्त किताबों में घुसी रहती है, उसे रटती रहती है, पाठ को बिना समझे उस पाठ को रटती रहती है। सोते, उठते, बैठते, घर पे, स्कूल, हर जगह वो किताबें हाथ में पकड़ के पाठ को रटती रहती है। तो उसका अपनी सेहत पर और व्यवहार पर क्या असर पड़ता है, ये हम इस पाठ को पढ़कर जानेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो पहले जीवन मूल्य। हमारे पढ़ने का ढंग ऐसा होना चाहिए कि हम विषय को रटने की बजाय वास्तविक ज्ञान अर्जन के लिए अपनी बुद्धि और विवेक का यथोचित उपयोग करें। बौद्धिक क्षमता के विकास के लिए पढ़ने के साथ साथ खेलना कूदना भी बहुत आवश्यक है। तो देखिए पहले पाठ में कौन कौन से पात्र हैं? लता, सुलेखा, कुसुम, निर्मला, मालती और मुख्याध्यापिका। तो पहला दृश्य देखिए, मंच पर कन्या पाठशाला का दृश्य। धीरे धीरे लड़कियों का शोर बढ़ता है, बाहर छोटा पर्दा पड़ा है। एक और से दो तीन लड़कियां तेजी मंच पर आती हैं। कुसुम, अरे मालती, तुम इतनी तेजी से कहाँ भागी जा रही हो? मालती, सुना नहीं, घंटी बज चुकी है, कक्षा में जा रही हूँ। लता, तुम ना जाने कहाँ रहती हो, कुछ पता भी है आज वहाँ क्या हो रहा है? कुसुम, ये क्या जाने बेचारी, इसे पढ़ने से भी अवकाश मिले, इसे भी। कुसुम, ये क्या जाने बेचारी, इसे पढ़ने से भी अवकाश मिले, हंस पड़ती है। लता, ये भी उसी के समान है। कुसुम, अजी उसकी सहेली। मालती क्रोध से, कुछ बताओगी भी या यूं ही हंसी उड़ाती रहोगी? लता, ओहो ओहो, मेरी रानी क्रोध करना भी जानती हो। मालती, भाई मैं चली, मैं तुम्हारी तरह हंसी मजाक में समय खोना नहीं जानती, मुझे काम करना है, परीक्षा सिर पर आ रही है। कुसुम, जी हाँ, जैसे परीक्षा आप ही को देनी है। मालती जी क्रोध ना करिए, आइए हमारे साथ चलिए। मालती, पर कहाँ, कुछ बताओगी भी? कुसुम, हॉल में। मालती, वहाँ क्या है? लता, चलो तो पता लग जाएगा। हाँ, तुम्हारी कुछ हानि हो तो हमें दोष देना।
मालती, अच्छा भाई चलो, तुम्हारी जैसी इच्छा। कुसुम, हाँ अब ठीक ठीक बात कही, आओ जल्दी करो, मुकदमा शुरू होने वाला है। मालती, मुकदमा कैसा? मालती, तुम निर्मला को जानती हो? मालती, निर्मला जो छठी में पढ़ती है? लता, हाँ वही निर्मला, उपनाम तोती, उपनाम भीमसेनी। मालती हंसकर, भाई तोती नाम का तो मुझे भी पता था, पर ये भीमसेनी क्या है? लता, ये भीमसेनी से भीमसेन से बना है, पर अब चुपचाप इधर आ जाओ, लगभग सारा स्कूल जमा हो रहा है। छोटा पर्दा हटता है, बहुत सी लड़कियां बैठी दिखाई देती है। एक ओर से एक और मेज के पास कुछ कई कुर्सियां हैं, उन पर मुख्याध्यापिका तथा कुछ अध्यापिकाएं बैठी हैं। शोर बढ़ता है। मुख्याध्यापिका मेज पर रूल बजाती है।
वे तीनों एक ओर बैठ जाती हैं। मुख्याध्यापिका, शांत हो जाओ, क्या करती हो, बैठना सीखो। यह आवाज़ सुनते ही वहाँ शांति छा जाती है। मुख्याध्यापिका, हाँ अब आप कहिए कुमारी सुलेखा। सुलेखा, जी मुझे आपसे इस लड़की के बारे में निवेदन करना है। मुख्याध्यापिका, इसका नाम क्या है? सुलेखा, जी इसके माता पिता ने इसका नाम निर्मला रखा है, वैसे इसे भीमसेनी और तोती भी कहते हैं। हंसी उड़ती है। मुख्याध्यापिका, शांत, मैं समझी नहीं, भीमसेनी क्या नाम है? सुलेखा हंसी रोकती हुई, जी भीमसेन बहुत बलवान थे ना, इसी प्रकार ये भी बलवान है। मुख्याध्यापिका हंसती है, उन्हें हंसते देखकर सब हंस पड़ते हैं। मैं समझी बेटी निर्मला, ये सब तुम्हारी हंसी उड़ा रही हैं, यह बुरी बात है, परंतु बेटी क्या करूं, हंसी मुझे भी आ रही है,
तब इन्हें क्या कहूँ। देखो ना तुमने क्या हाल बना रखा है, तुम्हारे हाथ पैर सीख सलाई से हो रहे हैं, तुम्हारी आंखें अंदर घुस गई हैं। कभी शीशा देखती हो? चोटी करते समय तो देखती ही होगी। निर्मला, जी। मुख्याध्यापिका, फिर ये हाल, फिर ये क्या हाल है, घूमने जाती हो? निर्मला, जी नहीं, जो वक्त सैर करने का है वही पढ़ने का है। मुख्याध्यापिका, खेलती हो? निर्मला, जी नहीं। मुख्याध्यापिका, घर का काम तो करती होगी? निर्मला, जी समय ही नहीं मिलता। मुख्याध्यापिका, समय ही नहीं मिलता, आखिर क्या करती रहती हो? निर्मला, जी पढ़ती हूँ। सुलेखा, इसकी माँ कहती है अक्सर रात को उठकर सोते सोते पाठ रटने लगती है। मुख्याध्यापिका, इतना पढ़ती है?
सुलेखा, पूछो ना जी, स्कूल में भी आकर आंखें नहीं उठाती। आधी छुट्टी की घंटी में भी इसके हाथ में किताब रहती है। जब कोई, जब कभी कोई सहेली बाहर बुलाती है तो कह देती है ना ना बहन, मुझे तो पाठ याद करना है। ना कभी पिकनिक पर आ जाती है और ना यात्रा पर। मुख्याध्यापिका, पढ़ना तो बहुत अच्छा है निर्मला, तुम इतना पढ़ती हो तब तो तुम्हें अपने सब पाठ याद होंगे। सुलेखा, पूछ कर देखिए। निर्मला, जी मुझे सब कुछ याद है, आप जो चाहें पूछ लें। मुख्याध्यापिका, भूगोल पढ़ा है? निर्मला, जी सारी दुनिया का याद है। मुख्याध्यापिका, पेरिस जानती हो कहाँ है? निर्मला, एकदम रटे हुए पाठ की तरह, पेरिस अमेरिका की राजधानी है, दुनिया का सबसे बड़ा नगर है। यहाँ पर दुनिया की सबसे ऊंची इमारतें हैं। यहाँ फैशन का जन्म होता है और यह टेम्स नदी के किनारे है, किनारे पर है। हल्की और फिर तेज हंसी उठती है, लड़कियां खिलखिला पड़ती हैं। मुख्याध्यापिका रूल बजाती है। मुख्याध्यापिका, शांत हो तो निर्मला, हिमालय पहाड़ कहाँ है? निर्मला, एकदम इंग्लैंड में। मुख्याध्यापिका, दुनिया में सबसे बड़ा पहाड़ कौन सा है? निर्मला, विंध्याचल, यह भारत के ऊपर की ओर है। यह भारत के लिए बड़ा लाभदायक है। उधर से कोई दुश्मन नहीं आ सकता, इसके कारण वर्षा होती है। मुख्याध्यापिका, उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन सी है? निर्मला, कटक, ये समुद्र के किनारे है, यहाँ मछलियों का व्यापार होता है। लड़कियां किसी तरह मुंह में आंचल दबाकर हंसी रोक रही हैं, अब नहीं रोक पाती। मुख्याध्यापिका फिर रूल बजाती है, हंसी फिर फूट पड़ती है। मुख्याध्यापिका, शांत कुमारी सुलेखा, आप इन सब प्रश्नों के उत्तर लिखती जाइए। निर्मला ने बड़ी योग्यता से सब कुछ याद किया है, कितनी फुर्ती से बोलती है। सुलेखा लिख रही है। सुलेखा, जी मैं सब कुछ लिख रही हूँ। निर्मला, जी ये सब लड़कियाँ मुझे देखकर हंस रही है, इन्हें मना कर दीजिए, ये मुझे हमेशा इसी तरह चिढ़ाती हैं। मुख्याध्यापिका, नहीं यह बुरी बात है, जो लड़की हंसी नहीं रोक सकती वे उठकर चली जाए। लता, जी हंसी की बात पर भी हंसी ना आए ये कैसे हो सकता है? निर्मला, मैं हंसी की बात करती हूँ, पढ़ना हंसी की बात है। मालती, इतना पढ़ती हो तो तुम फेल क्यों हो गई? निर्मला, वे मैं क्या जानूं, बहन जी जाने कि सब मुझसे इतना चिढ़ती हैं कि। मुख्याध्यापिका, शांत हो जाओ, कोई लड़की बीच में ना बोले और निर्मला तुम भी उनसे बात ना करो। निर्मला, जी वे ही मुझे छेड़ती हैं। मुख्याध्यापिका, अब कोई नहीं छेड़ेगा। हाँ, तुमने इतिहास पढ़ा है? निर्मला, जी हाँ, भारत का सारा इतिहास मुझे याद है। मुख्याध्यापिका, भारत के आदिवासी कौन है, उनके बारे में तुम क्या जानती हो? निर्मला एकदम से, भारत के आदिवासी आर्य हैं, इनका रंग काला होता है, नाक चपटी और कद ठिगना, इनकी आंखें चमकती हैं। हंसी फिर एकदम फूट पड़ती है। मुख्याध्यापिका क्रोध, निर्मला होश में हो? निर्मला जी जी रो पड़ती है। जी सब मेरे दुश्मन हैं, सब मुझे गिराना चाहती हैं, मैं इतना पढ़ती हूँ, आगे बोला नहीं जाता। मुख्याध्यापिका एकदम शांत, निर्मला इधर आओ। निर्मला पास आती है, इधर आओ। हाँ बेटी, इस तरह रोने से काम नहीं चलेगा। निर्मला सुबकती हुई, जी जी जी, मैं तो मैं तो। मुख्याध्यापिका, अब शांत हो जाओ, विश्वास रखो, हम तुम्हारा अपमान नहीं करना चाहती, हम तो यही चाहती हैं कि तुम स्वस्थ, प्रसन्न और होशियार बनो। निर्मला रोती हुई, मैं हमेशा ही कोशिश करती हूँ। मुख्याध्यापिका, पर गलत रास्ते से। देखती नहीं तुम्हारा स्वास्थ्य बिगड़ गया है, तुम सदा चिड़चिड़ाती रहती हो, तुमने आज एक भी सवाल का ठीक उत्तर नहीं दिया। मैं ऐसी लड़कियों को अपने स्कूल में नहीं रख सकती। मैं तुम्हें ऐसा दंड दूंगी कि तुम सदा याद रखो। निर्मला सुबकती रहती है, बोलती नहीं। मुख्याध्यापिका गंभीर स्वर में, कुमारी सुलेखा, मैंने तुम्हारी शिकायत की पूरी खोज कर ली है। यद्यपि मैं तुम्हारे बर्ताव से संतुष्ट नहीं हूँ, पर तुम्हारी बात ठीक है। मैं निर्मला को दोषी ठहराती हूँ। मैं उसे आज्ञा देती हूँ कि तीन महीने तक किताबों की सूरत ना देखे, अपनी सब किताबें मेरे पास जमा कर दे और इस दौरान वे किसी पहाड़ी पर जाकर रहे। निर्मला एकदम चुप हो जाती है। लड़कियां अचरज से फुसफुसाती हैं। मुख्याध्यापिका, शांति। पहाड़ से लौटकर निर्मला को एक घंटा घूमना, दो घंटे खेलना होगा। इसी शर्त पर वह स्कूल में रह सकती है। अब स्कूल दो महीने के लिए बंद हो रहा है। मैं शिमला जा रही हूँ। निर्मला चाहे तो वह मेरे साथ चल सकती है। निर्मला एकदम हाथ जोड़कर, मैं आपके साथ चलूँगी, आप मुझे अपने साथ ले जाइए। मुख्याध्यापिका, अवश्य ले चलूँगी।
जाओ, अब शांत होकर घर जाओ। वे उठती है और छोटा पर्दा गिरता है। सभा समाप्त होती है, सब जाते हैं, शोर फैलता है। लता, कुसुम और मालती हंसती हुई जाती हैं। तो ये था हमारा पाठ और इसके लेखक हैं विष्णु प्रभाकर जी। अब आगे देखिए अभ्यास के लिए मौखिक प्रश्न। प्रश्न क, प्रस्तुत पाठ किस विधा की रचना है? इसका उत्तर है, यह पाठ एक एकांकी विधा की रचना है।
ख, निर्मला को भीमसेनी तथा तोती कहकर क्यों बुलाते थे?
इसका उत्तर है, निर्मला को उसके बिना सोचे समझे रट्टा लगाने की लगाने की आदत के कारण तोती कहकर बुलाया जाता था। इसी तरह उसे चिढ़ाने के लिए उसकी दुबली काया के विपरीत उसे भीमसैनी कहकर बुलाया जाता था।
प्रश्न ग, निर्मला की दिनचर्या क्या थी? इसका उत्तर है,
निर्मला सैर के समय पढ़ती थी, घर में कोई काम ना करती थी, रात को उठकर सोते सोते पाठ रटने लगती, स्कूल में भी आकर आंखें नहीं उठाती, किसी से बात ना करती, बस किताबों में आंखें गड़ाए रहती। आधी छुट्टी की घंटी में भी किताब हाथ में लिए रहती, किसी सहेली द्वारा बुलाए जाने पर भी पाठ याद करने की बात कह देती, ना पिकनिक पर जाती ना यात्रा पर, पर यही उसकी यात्रा पर यह उसकी दिनचर्या थी। अब है प्रश्न ग, सुलेखा ने निर्मला को भीमसेनी कहने का क्या कारण बताया? इसका उत्तर है, सुलेखा ने निर्मला को भीमसैनी भीमसैनी कहने का कारण बताते हुए कहा कि भीमसेन बहुत बलवान थे, इसी प्रकार ये भी बलवान है। यहाँ सुलेखा ने निर्मला को दुबली पतली काया के लिए भीमसैनी शब्द का प्रयोग व्यंग रूप में किया है।
आगे है मेरी लेखनी बहुविकल्पीय प्रश्न, तो सही उत्तर पर टिक का निशान लगाना है। क देखिए,
घंटी बजते ही कक्षा की ओर कौन तेजी से जा रही थी? कुसुम, मालती, लता, सुलेखा। तो इसका सही उत्तर है मालती।
ख, लता और कुसुम मालती को हॉल में क्या दिखाने के लिए ले जाना चाहती थी? नाटक, सिनेमा, मुकदमा, नृत्य। इसका सही उत्तर है मुकदमा। ग, मेज पर कौन रूल बजाती है? अध्यापिका, कुसुम, निर्मला, लता। इसका सही उत्तर है अध्यापिका। ग, निर्मला पेरिस को कहाँ की राजधानी बताती है?
अमेरिका की, भारत की, रूस की, चीन की। इसका सही उत्तर है
अमेरिका की।
ण। स्कूल बंद होने पर अध्यापिका ने अपने साथ निर्मला को कहाँ घूमने चलने का प्रस्ताव दिया? कुल्लू, शिमला, मनाली, मसूरी। तो इसका सही उत्तर है शिमला। आगे है लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क,
प्रस्तुत नाटक में पहले दृश्य में क्या दिखाया गया है? तो इसका उत्तर है, प्रस्तुत पाठ में पहले दृश्य में क्रमशः तीन लड़कियों कुसुम, मालती और लता को बातचीत करते दर्शाया गया है। कुसुम और लता दोनों ही अपनी सखी मालती को स्कूल में होने वाले मुकदमे में ले जाना चाहती हैं। मालती को हमेशा किताबों में खोया रहना पसंद है, किंतु उसकी सखियां उसे मुकदमे में ले जाकर पढ़ाई के साथ साथ आसपास की गतिविधियों के प्रति जागरूक बने रहने एवं जीवन में खेलकूद की महत्ता को समझाने में मदद करना चाहती हैं।
आगे है प्रश्न ख, अध्यापिका ने क्या कहा कि सुनते ही हॉल में शांति छा गई?
इसका उत्तर है, अध्यापिका ने कहा कि शांत हो जाओ, क्या करती हो, बैठना सीखो। यह आवाज़ सुनते ही हॉल में शांति छा गई।
प्रश्न ग, निर्मला क्यों रो पड़ती है?
इसका उत्तर है, निर्मला से मुख्य अध्यापिका विभिन्न प्रश्न करती है, किंतु उसके दिए उत्तर गलत होते हैं। दिन रात किताबें पढ़ने, उनमें दिया एक एक शब्द रटने के बावजूद निर्मला मुख्य अध्यापिका की परीक्षा पर खरी नहीं उतर पाती और गलत उत्तर दिए जाने की वजह से न केवल सबकी हंसी का पात्र बनती है, बल्कि मुख्य अध्यापिका के क्रोध का भी सामना करती है। इन सब वजहों से वे रो पड़ती है।
आगे है प्रश्न ग, दिन भर पढ़ने पर भी निर्मला प्रश्नों के उत्तर क्यों नहीं याद कर पाती थी?
इसका उत्तर है, दिन भर पढ़ने के बाद भी निर्मला सभी प्रश्नों के उत्तर इसलिए याद नहीं कर इसलिए याद नहीं रख पाती थी क्योंकि वे बिना समझे उन्हें रटती थी, खाने पीने पर ध्यान नहीं देती थी, सदा चिड़चिड़ाती रहती थी। स्वस्थ तन से ही स्वस्थ मन का स्वस्थ तन ही स्वस्थ मन का निर्माता होता है। निर्मला के साथ ऐसा नहीं था, इसलिए अपनी कमज़ोर शारीरिक मानसिक शक्ति के कारण वे चीज़ों को समझने की बजाय रटने पर ध्यान देती थी।
आगे है प्रश्न न।
अंत में मुख्याध्यापिका ने निर्मला को क्या सजा सुनाई?
इसका उत्तर है, अंत में मुख्याध्यापिका ने निर्मला को यह सजा सुनाई कि तीन महीनों तक वे किताबों की सूरत न देखें, अपनी सब किताबें उनके पास जमा कर दें और स्वयं किसी पहाड़ी स्थान पर घूमने चले जाए। पहाड़ से लौटकर रोज एक घंटा घूमने और दो घंटे खेलने में व्यतीत करें।
आगे है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क, इस एकांकी या नाटक के अनुसार निर्मला को पुस्तक कीट क्यों कहा गया है और इसका क्या अर्थ है?
तो इसका उत्तर है, इस एकांकी के अनुसार निर्मला को पुस्तक कीट इसलिए कहा गया है क्योंकि वह दिन भर किताबों में उलझी रहती थी। वह किताबी कीड़े की भांति बन गई थी। किताबों में दिए एक एक शब्द को रटती रहती थी, बिना उसका अर्थ जाने समझे। स्कूल में आकर किसी से बात नहीं करती थी, पिकनिक या किसी यात्रा पर भी नहीं जाती थी। सोते सोते उठकर पाठ रटने लगती। उसकी इन्हीं आदतों के कारण उसे पुस्तक कीट की संज्ञा दी गई। आगे है प्रश्न
ख, मुख्याध्यापिका ने निर्मला से कौन कौन से सवाल पूछे? क्या निर्मला ने प्रश्नों के सही उत्तर दिए?
तो इसका उत्तर है, मुख्याध्यापिका ने निर्मला से निम्नलिखित सवाल पूछे। पहला है, पेरिस कहाँ है? दूसरा, हिमालय पहाड़ कहाँ है? तीसरा, दुनिया में सबसे बड़ा पहाड़ कौन सा है? चौथा, उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन सी है? पांचवा, भारत के आदिवासी कौन है? इन सभी सवालों के उत्तर निर्मला ने गलत दिए।
आगे प्रश्न ग, स्कूल में रहने के लिए निर्मला के सामने क्या शर्त रखी गई?
तो इसका उत्तर है, स्कूल में रहने के लिए मुख्याध्यापिका जी ने यह शर्त रखी कि निर्मला को तीन महीनों तक किताबों से दूर रहना होगा। इस दौरान वे किसी पहाड़ी स्थान पर जाकर रहे। वहां से लौटकर प्रतिदिन एक घंटा घूमने और दो घंटे खेलना होगा, तभी वे स्कूल में रह सकती है।
अब है प्रश्न घ, मुख्याध्यापिका ने निर्मला को उसके खुद के बारे में क्या बताया? तो इसका उत्तर है, मुख्याध्यापिका जी ने उसे बताया कि रोने से किसी समस्या का हल नहीं होता।
उसे स्वयं पर विश्वास रखना होगा, स्वस्थ, प्रसन्न और होशियार बनना होगा। कोई उसका दुश्मन नहीं है, ना कोई उसका अपमान करना चाहता है। उसका होशियार बनने के लिए पुस्तक कीट बनना गलत है। ऐसा करने से उसका स्वास्थ्य तो बिगड़ा ही है, स्वभाव में भी चिड़चिड़ापन आया है। अतः उसे स्वयं में सुधार करना होगा। तो ये थे हमारे प्रश्नों के उत्तर। अब देखिए आगे, भाषा और व्याकरण। अर्थ के आधार पर आठ प्रकार के होते हैं। अर्थ के आधार पर आठ प्रकार के वाक्य होते हैं, जैसे विधानवाचक वाक्य, इसमें धीरे धीरे लड़कियों का शोर बढ़ता है। निषेधवाचक वाक्य, हम घूमने नहीं गए थे, हम घूमने नहीं गए थे। प्रश्नवाचक वाक्य, अरे मालती तुम इतनी तेजी से कहाँ भागी जा रही हो। आज्ञावाचक वाक्य, पहले अपना कार्य समाप्त करो। इच्छावाचक वाक्य, काश मैं भी आपके साथ शिमला जा पाती। संदेहवाचक वाक्य, शायद आज कक्षा अध्यापिका ना आए। संकेतवाचक वाक्य, अगर तुमने अपने स्वास्थ्य पर ध्यान नहीं ध्यान दिया होता तो तुम्हारा मस्तिष्क भी तेज होता। आगे विस्मयवाचक वाक्य, वाह तुमने कमाल कर दिया। तो ऐसे ही हमने यहाँ पे आठ प्रकार के वाक्य खुद बनाने हैं। तो पहले विधानवाचक वाक्य, इसमें एक सिंपल सा वाक्य आएगा, जैसे दिल्ली भारत की राजधानी है, निषेध में आएगा यानी कि नेगेटिव, तो जिसमें नहीं आएगा। मैंने दरवाज़ा नहीं खोला, प्रश्नवाचक में प्रश्न जैसा वाचक आएगा। क्या आपने दरवाज़ा खोला है। आज्ञा में, आज्ञावाचक वाक्य में आज्ञा के लिए वाक्य आएगा, कृपया शांति बनाए रखें। इच्छा में इच्छावाचक आएगा, काश मुझे भी विदेश जाने का अवसर मिले। आगे संदेहवाचक में आएगा, शायद आज मैं देर से लौटूंगा। संकेतवाचक में आएगा, अगर मेहनत करोगे तो परिणाम भी अच्छा पाओगे। और विस्मयवाचक में आएगा, वाह कितना सुंदर दृश्य है। आगे प्रश्न दूसरा, नीचे दिए गए शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखो। तो यहाँ पे चा-, पांच पर्यायवाची शब्द आपने खुद लिखने हैं, इनके दो दो आगे लिखने हैं, ये आपने खुद करना है। आगे चलिए प्रश्न तीसरा, नीचे दिए गए शब्दों के वर्ण विच्छेद कीजिए। जैसे अभिलाषा का एक करके इन्होंने उदाहरण दिया है, अभिलाषा का अ, ब, अ जमा ब जमा ई जमा ल जमा आ जमा छ जमा आ। ऐसे स्वागत का स जमा ब जमा आ जमा ग जमा अ जमा त जमा अ। आगे सूर्योदय का स जमा उ जमा र जमा य जमा ओ जमा द जमा अ जमा य जमा अ। आगे अंधकार का अ जमा न जमा द जमा अ जमा क जमा आ जमा र जमा अ। तो आगे चलिए, ये भी उसी के समान है। चलो तो पता चल जाएगा, समय ही नहीं मिलता। ऊपर लिखे वाक्यों में प्रयुक्त बी, तो और ही निपात हैं। निपात अवयव होते हैं जिनका प्रयोग शब्द पर बल देने के लिए किया जाता है। तो प्रश्न चौथा देखिए, नीचे दिए गए वाक्यों में सही शब्द के स्थान सही शब्द शब्द के साथ निपात का प्रयोग कर वाक्यों को दोबारा लिखिए। तो क देखिए, भाई तोती नाम तो मुझे पता था, तो इसमें आएगा भाई तोती नाम का मुझे भी पता था। आगे क देखिए, आओ जल्दी करो मुकदमा शुरू होने वाला है, तो इसमें कहाँ आएगा ही, आओ जल्दी करो मुकदमा शुरू होने ही वाला है। आगे ग, जैसे जैसे परीक्षा केवल आपको ही आपको देनी है, तो इसमें ही आएगा जैसे परीक्षा केवल आप ही को देनी है। ग, निर्मला तुम उनसे बात मत करो, तो इसमें बी आएगा निर्मला तुम भी उनसे बात मत करो। आगे चलिए प्रश्न पाँच, नीचे दिए गए वाक्यों में सही का निशान लगाकर बताइए कि ये वाक्य कौन सा भेद है। तो पहला देखिए, मालती ने बड़ी योग्यता से सब कुछ याद किया था, ये कौन सा वाक्य है? सरल, संयुक्त या मिश्र? ये वाक्य है सरल। ख, मैं उसे आज्ञा देती हूँ कि तीन महीनों तक किताबों की सूरत ना देखे, तो ये कौन सा वाक्य है?
सरल, संयुक्त या मिश्र? ये वाक्य है मिश्र। तो तो बच्चों ये था हमारा कक्षा छठी का पाठ ग्यारह। अगली वीडियो में मैं आपको पाठ बारह पढ़ाऊंगी। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे शेयर और लाइक ज़रूर करें। Thank you.